अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और SMJ-Tech चैनल में खुशामदीद। आज हम एक्सेल का ट्यूटोरियल में एक नई फंक्शन के बारे में सीखेंगे जो कि है SUMIFS। जिस तरह से हमने पिछली वीडियो में देखा था, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूंगा, कि SUMIF को कैसे यूज़ करते हैं जब आपको कोई अमाउंट को या किसी चीज़ को सम करना हो किसी कंडीशन को मद्देनज़र रखते हुए। अब जो SUMIFS है ये उसको एक कदम और आगे लेके जाता है और उसमें आपको अलाउ करता है कि आप एक से ज़्यादा कंडीशन को मद्देनज़र रखते हुए आप जो है कंडीशंस अपनी सम कर सकें या उसकी अमाउंट को सम कर सकें। तो आज हम देखेंगे कि किस तरह से ये होता है। ये आपके सामने एक स्क्रीन दिख रही है जो कि बेसिकली हमारी शीट इस फॉर्म में आ जाएगी जिसमें हम मल्टीपल कंडीशंस लगाएंगे। तो इसमें कंडीशन जो लगी होगी वो बेसिकली ये कि एक तरफ तो हम पेड जो पेमेंट स्टेटस है जो हमने लास्ट शीट यूज़ की थी उसमें एक नई फील्ड ऐड कर दी है जिसमें पेमेंट का स्टेटस आ रहा है। तो आज की जो कंडीशन है उसमें हम ये लगाएंगे कि जो हमारे पास पेड और अनपेड अमाउंट्स हैं उनकी सेग्रीगेशन देख सकें। तो ये हमने देखने के लिए SUMIFS का फंक्शन यूज़ करना है। तो आइए देखते हैं हम इसको कैसे यूज़ करेंगे। मैं अपनी प्लेन वाली शीट पे चला जाता हूँ जो कि यहाँ मौजूद है, और अब हम वन बाय वन इन पे ये कंडीशंस लगा के देखेंगे कि ये किस तरह से लगेगा। तो शुरू करते हैं। अब इस तरह मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे पेड अमाउंट की डिटेल्स आएँ जो कि Q1 के अंदर पे हो चुकी हैं। अब क्योंकि मुझे मल्टीपल कंडीशंस लगानी है यहाँ पे, पहली कंडीशन तो मुझे ये लगानी है कि कौन सा क्वार्टर है, यानी Q1 है, Q2 है, Q3 है या Q4 है। दूसरी कंडीशन मुझे ये लगानी है कि इसका स्टेटस क्या है। तो इसीलिए मैं यहाँ पे खाली एक SUMIF का फंक्शन यूज़ नहीं कर सकता, क्योंकि SUMIF जो है वो मुझे सिर्फ एक कंडीशन अलाउ करता है लगाने के लिए। जिस तरह से हम यहाँ देख सकते हैं, अगर आप देखना चाहें तो SUMIF आपको एक criteria देता है, जबकि SUMIFS जो है, अब हम SUMIFS देखते हैं आप पे सेलेक्ट करके फंक्शन में, तो आपको मल्टीपल ऑप्शंस देता है। तो हम शुरू करते हैं किस तरह से इसको करेंगे। सबसे पहले तो मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। अब ये सबसे पहले ये चीज़ पूछ रहा है कि सम की रेंज दें, यानी कि उस रेंज को सेलेक्ट करें जिसको आपको इवेंचुअली सम करना है। तो हम यहाँ पे आते हैं, हमारे पास क्योंकि वो रेंज अमाउंट वाली है कि जब भी कंडीशन अप्लाई होगी तो मुझे इवेंचुअली इस चीज़ को सम अप करना है, वो मैंने सेलेक्ट कर लिया। सेकंड हमारे पास के पास आता है कि आप criteria की रेंज दें, पहला वाला criteria आपका क्या है। तो मेरे पास जो सबसे पहला criteria है वो ये है कि मुझे क्वार्टर वाइज ब्रेकअप चाहिए, तो मैंने उसकी रेंज इसको बता दी कि वो criteria की रेंज क्या है, यानी कि वो सारे criteria जहाँ मौजूद हैं उसका मैंने एक उसको हवाला दे दिया। दूसरा उसके बाद ये पूछ रहा है कि criteria है क्या। मैंने रेंज दे दी कि सम क्या करना है, मैंने ये रेंज दे दी कि आपने कंडीशन कहाँ से उठानी है। अब वो पूछ रहा है कि कंडीशन भी मुझे बता दें, तो मैंने यहाँ पे Q1 के नाम से ही, क्योंकि सेल के अंदर वैल्यू मौजूद है, तो मैंने उसको सेल का रेफरेंस दे दिया यहाँ पे कि मेरे पास criteria ये है कि इस वाले पर्टिकुलर सेल में आपने Q1 के अगेंस्ट इंफॉर्मेशन दिखानी है, जहाँ पे भी criteria रेंज में Q1 आ रहा हो। और अब ये तो मेरा हो गया पहला criteria. अब मुझे दूसरा criteria क्या है कि मुझे Q1 की पेड अमाउंट उठानी है। तो मैं इसके नीचे आता हूँ तो ये मुझे कहता है कि अब आप सेकंड जो criteria है उसकी रेंज बताएं कि सेकंड criteria का डेटा किधर मौजूद है। ये मैंने सेल सेलेक्ट कर लिए J9 से लेके J25 तक। और इसके अलावा अब लास्ट में पूछ रहा है कि जो criteria है वो आप सेकंड criteria बता दें। तो मैंने यहाँ पे पेड के नाम से ही उसका रेफरेंस लिखा हुआ है, उसकी वैल्यू रखी हुई है, तो मैं उसको रेफरेंस दे दिया कि जहाँ पे भी आपको पेड दिख रहा हो आपने उसको सम अप कर देना है। और ये मुझे उसकी वैल्यू भी दिखा रहा है यहाँ पे। जैसे मैं ओके करूँगा तो यहाँ पे मेरे पास ये वैल्यू दिख गई। अच्छा, एक चीज़ और ज़रूरी है, आज हम सिर्फ टू कंडीशन बेस्ड SUMIF कर रहे हैं, वरना SUMIF actually multiple conditions apply कर सकते हैं इसमें। आज uh, जो है आसानी के लिए आप लोगों के लिए मैंने इसीलिए खाली टू कंडीशन से स्टार्ट किया है, वरना आप इसमें तीन चार मल्टीपल कंडीशंस लगा सकते हैं। तो फिर वो करेगा ये कि आ, उन कंडीशंस पे जब पूरा उतरी होंगी चीज़ें तो ही सम करेगा। तो it's not kind of an और, it will be an and situation. तो वो सारे इफ लगाता जाएगा, जहाँ जहाँ ये criteria मैच होते जाएंगे उनको वो सम करता जाएगा। तो अभी आज हम जो देख रहे हैं इसमें हम दो कंडीशंस को अप्लाई होता हुआ देख रहे हैं। अब इसी चीज़ को हम लगाते हैं नॉट पेड के लिए थोड़े डिफरेंट तरीके से। मैं सेल सेलेक्ट किया, इक्वल्स टू दबाया तो मैं एडिट मोड में आ गया। यहाँ पे मैं सम इफ एस सेलेक्ट करूँगा और अब यहाँ पे मुझसे वही पूछ रहा है कि आप सम की रेंज बता दें। मैंने यहाँ पे सेल सेलेक्ट कर लिए वन बाय वन, और ये सेल सेलेक्ट करके हमने वो दे दिया यहाँ पे। और इसके बाद से criteria 1 की रेंज पूछी, criteria 1 मैंने सेलेक्ट कर लिया। इसके अलावा criteria 1 मैंने उसको दे दिया। फिर मैंने criteria 2, उसने पूछा कि criteria 2 की रेंज बताइए, जैसे कि उसने पिछली दफ़ा पूछा था, वो भी मैंने पूरी सेलेक्ट कर ली। और लास्टली उसने पूछा कि criteria 2 कहाँ पे है या criteria 2 क्या है, तो वो मैंने यहाँ पे इसको दे दिया। आप देख सकते हैं कि जो formula बार में ये दिखा रहा है, इसमें criteria रेंज 3, criteria 3, इसी तरह सो एंड सो फोर्थ दिखा रहा है। ये सारे आपको, अ, जो स्क्वायर ब्रैकेट्स में दिख रहे हैं ये ऑप्शनल फील्ड्स हैं। तो पहले अगर आप देखेंगे जो पहली तीन इसके आर्ग्यूमेंट्स हैं वो मैंडेटरी हैं, वो आपके स्क्वायर ब्रैकेट्स में नहीं लिखे हुए। इसका मतलब ये है कि ये तीन देना तो आपको लाजमी है इस फॉर्मूले में, और बाकी सारे ऑप्शनल हैं। बाकी आप नहीं भी देंगे तो चल जाएगा, या जितने देते जाएंगे उसके लिहाज से वो अप्लाई करता जाएगा। तो यहाँ पे हमने ये ब्रैकेट क्लोज किया और हमारे पास नॉट पेड की अमाउंट डिस्प्ले हो गई। अब इसी तरह से हम जल्दी जल्दी सारे सेल्स पे ये लगा लेते हैं। मैं थोड़ा क्विकली जाऊंगा अब, तो काइंडली फॉलो कीजिएगा। ये मैंने सेलेक्ट किया, criteria रेंज दी। अच्छा, आप ये देखिएगा जब भी कॉमा लगाते हैं तो वो नेक्स्ट उस पर ऑटोमेटिकली आ जाता है। सॉरी, ये मैं यहाँ पे वो criteria पूछ रहा है, मैंने criteria दे दिया, सेकंड criteria की रेंज, कॉमा लगाया और सेकंड criteria उसको बता दिया। ये एक और तरीका आ गया हमारे पास। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ एक ट्रिक के तौर पे, जो कि हम नॉट पेड वाले में अप्लाई करके देखते हैं, जो कि आपके काम को बड़ा क्विक कर देगा। आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो सेल्स के रेफरेंस दिखा रहा है, इनको अगर आप चाहते हैं कि मैं ड्रैग डाउन करूँगा तो क्या होगा कि अगर मैं लेट्स से कि इस सेल को पकड़ के नीचे ड्रैग करूँगा तो ये इनको ऑटोमेटिकली इंक्रीमेंट करता जाएगा, यानी आई नाइन की जगह आई टेन ले आएगा, आई ट्वेंटी फाइव की जगह आई ट्वेंटी सिक्स ले आएगा। तो उससे होगा कि आपकी रेंज की जो वैल्यूज़ हैं वो बाहर हो जाएंगी, रेंज आपने जिस जगह डिफाइन की हुई है उससे बाहर हो जाएगी। तो उसको फिक्स रखने के लिए एक्सेल में एक तरीका यूज़ होता है कि आप इसके आगे डॉलर लगा दें।
ये डॉलर मैंने लगाया आई के आगे और मैंने लगाया 9 के आगे। तो मैं जिस चीज़ को भी कांस्टेंट रखना चाहता हूँ उसके आगे मैं डॉलर लगा दूंगा। इससे करता क्या है एक्सेल, एक्सेल को ये पता चल जाता है कि मैं इस फॉर्मूले को कहीं पे भी ड्रैग डाउन करूँगा तो ये इस वैल्यू को फिक्स रखेगा। अब जिस तरह मेरी ये रेंज तो फिक्स है, इस वजह से मैंने यहाँ पे डॉलर लगा दिया कि ये रेंज आपकी एक तरह से फिक्स हो गई। तो अब मैं इसको कहीं पे भी ड्रैग करूँगा तो ये वैल्यूज़ को चेंज नहीं करेगा। अच्छा, दूसरी वैल्यू देख लेते हैं। हमारे पास criteria है की रेंज है, वो भी मेरे पास फिक्स रहनी है क्योंकि मेरा criteria इसी जगह हमेशा मौजूद रहेगा, तो वो उसको डायनामिक करने की कोशिश नहीं करेगा। ये लगा दिया। इसके बाद फिर हमने देखा कि ये पूछ रहा है criteria 1 जो है। अच्छा, अब मैं इसको ड्रैग डाउन लेकर जाऊंगा तो आप देख सकते हैं कि मैं चाहता हूं कि ये एक्चुअल में अपडेट हो, यानी कि ये B one, sorry, B four, B five, B six, B seven तक जाए। तो मैं इसको ऑटोमेटिकली चाहता हूं कि ये खुद से अपने आप को अपडेट करे, तो मैं इसको ऐसे ही रहने दूंगा। अभी हम इसका आउटकम देखेंगे कि इससे फ़र्क क्या पड़ता है। दूसरा, मेरा criteria की रेंज अगेन फिक्स रहनी है, तो मैंने यहाँ पे भी उसको डॉलर साइन लगा दिया कॉलम और सेल रेफरेंस के आगे। दूसरा, मेरे पास criteria 2 है जो है वो हमेशा इन इस कॉलम के अंदर नॉट पेड ही रहना है, तो this should also remain fixed. अब देखिए क्या होता है, ये वाले तो एज इट इज़ रहेगा। अब होगा क्या, अब मैं यहाँ कॉर्नर पे जब आऊँगा, ये एक छोटी सी टिप आप लोगों के लिए, यहाँ पे आएंगे तो आप इसको क्रॉस, आपके पास क्रॉस हेयर बना हुआ आ जाएगा, तो इसको यहाँ क्लिक करके आप सेलेक्ट रखिएगा और इसको नीचे खींचते लाएंगे आप, तो ये ऑटोमेटिकली आपकी जो भी वैल्यूज़ हैं उनको लेके आता जाएगा। ये मेरे हाथ से छूट गया था इसलिए वहाँ रुक गया। ये मैंने चारों पे ड्रैग डाउन कर दिया तो क्या हुआ, इसने ऑटोमेटिकली ये कर लिया। मेरा टाइम बच गया यहाँ पे, वरना मैं एक एक पे डालता तो इसने यहाँ पे आप देखिए formula जो है वैल्यूज़ कौन कौन सी चेंज हो रही है। अगर हम वन बाय वन मूव कीजिए करेंगे तो ये देखिए कि आपके पास सिर्फ बीच की एक वैल्यू है जो कि चेंज हो रही है, यानी कि जो कि मैं चाहता हूँ Q one, Q two, Q three automatically उठा ले, वो इसने ऑटोमेटिकली उठा लिया सर, और बाकी सारी चीज़ों को फिक्स रखते हुए उसने ऐसा कर दिया। यही काम अगर हम यहाँ के लिए अप्लाई कर लेते हैं तो ऑटोमेटिकली हमारी ये वाली भी जो फील्ड्स हैं वो पॉपुलेट हो जाएंगी। ये मेरे पास रेंज आ गई। ये याद रखिए कि ज़रूरी नहीं है कि ऐसा ही हो, ये डिपेंड करता है कि आप, अ, किस तरह का डेटा यूज़ कर रहे हैं, किस तरह की वैल्यूज़ यूज़ कर रहे हैं। अगर आपकी वैल्यूज़ जो है वो डायनामिक हैं, चेंज हो सकती हैं और you want them to be updated, तो फिर आप उसको उसी के लिहाज से यूज़ कर सकते हैं। तो आपको बताने का मकसद ये था कि अगर आप चाहते हैं कि आप formula लगाते हुए चीज़ों को या डेटा वैल्यूज़ को फिक्स रखना चाहें तो इस तरह से लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने पकड़ के इसको ड्रैग किया तो ये दिखा दिया। आप देख सकते हैं कि सिंस मैंने इसकी वैल्यू अमाउंट पे रखी हुई है तो ऑटोमेटिकली जहाँ पे कोई भी कंडीशन मैच नहीं कर रही इसने एक छोटा सा डैश दिखा दिया कि Q2 में कोई भी ऐसी अमाउंट नहीं है जो कि अनपेड हो। हम देख भी लेते हैं, इसको क्रॉस वेरीफाई कर लेते हैं। ये देख लीजिएगा कि सब जगह पे जहाँ पे नॉन पेड है वहाँ पे Q2 कहीं पे नहीं आ रहा। तो ये थी हमारी आज की छोटी सी वीडियो जिसमें कि हमने, अ, SUMIFS के फंक्शन को यूज़ करना सीखा और उसके अलावा हमने ये देख लिया कि हम किस तरह फार्मूलाज को जो है उसमें सेल वैल्यूज़ या रेंजेस को फिक्स रख सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो, आपको लगा हो कि यार इससे फ़ायदा हो सकता है मुझे, तो please do, uh, click on the like button और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब रहेंगे तो आपको इस तरह की नई-नई वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।